नमस्कार 36 गड के नमर वान बुलिटिन में आपका बहुत स्वागत है आपके साथ मैं हूँ अंशिका पाठक शुरुवात करेंगे बड़ी खबर के साथ साइ कैबिनेट की बैठक मंत्राले में हो रही है कैबिनेट की बैठक मोदी की गारंटी पर हो रही है और मोदी की गारंटी को लेकर इसमें चर्चा हो रही है तृतिया अनुपूरक बजट को कैबिनेट मंजूरी देगी बजट 2024 से 25 के अंतिम स्वरूप पर भी चर्चा होगी लोग कहित के अन्य विश्यों पर भी चर्चा ह रही है लेकिन जो मोदी की गारंटी है वो प्राथमिक्ता के तौर पर देखा जा रहा है और ऐसे में मंत्राले में साइक केबिनिट की बैठक हो रही है कुछी देर बाद विस्तार से इस पर जानकारी भी साजा की जाएगी कि आखिर केबिनिट में किन चीजों को लेकर चर्चट से ठीक एक दिन पहले मंत्राले में साई कैबिनिट की बैठक दोहजार चॉबिस से परचिस के अंतिम स्वरूप पर भी इसमें चर्चा होगी और कई ऐसे विशय हैं लोकहित के विशय जिन पर चर्चा हो रही है युगल तिवारी सम्मादाता साज उड़ गए है युगल बजट को लेकर चर्चा हो रही है एक दिन पहले ही उसके साई कैबिनिट में मोदी की गारेंटी पर सबसे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है और किन विशयो पर आज इस बैठक में बातचीत होगी चर्चा होगी वि पर आज जिस तरह से बजट अभी होना है तो बजट को लेकर चर्चा होगी तो आज जिस तरह से बजट अभी होना है तो बजट को अंटीम स्वरूप देने पर चर्चा हो सकती है तिर्टी अनुपुरक बजट पर भी चर्चा हो सकती है क्योंकि से पहले जब केंदरी गिरियमंतरी जब आये थे तो एन डबलूई की बैटक भी हुई थी उसमें मावादिया को पीछे ठकेलने की बात कही गई थी तो एक अहम निर्णा लिए जा सकते हैं फिलाल उसका बेसबरी से सभी को इंतजार हैं इतगराईयों को तो कई अहम निर्णा लिए जा सकते हैं और फिलाल कुछ दिर बाद जब कैबिनेट मंतरी यहां पर आएंगे और ब्रिफिक करेंगे तो फिलाल पूरी जानकारी हो सामने आएगी लेकिन अभी जो बैठकों क जारी है कई अहम निर्णे लेने की जो उमीद है जो संभावना है क्यास है वही लगाए जा रहे हैं जिक है बहुत शुक्रिया यूगल जानकारी साजा करने के लिए तो मोदी की गैरेंटी प्रात्मिक्ता के तौर पर देखी जा रही है और कई ऐसे विशय भी है जिन पर हो रही आगे बढ़ेंगे बात करेंगे पूर मंत्री पर आईटी का चापा पड़ा है दो तीन दिनों तक ये रेट चल सकती है अलग अलग ठिकानों पर चापे मारी हो रही है सौ से ज्यादा अधिकारी जाच कर रही है दस्तावेजों को खंगाल रही है आईटी की टी कोईला घोटाला के आरोपो से घिरे 36 गण के पूर्व खाद्य मंत्री अमरजीत भगत के केना बान स्थित निवास और पाइप फैक्टरी में आईकर विभा की टीम ने चापा मारा पूर्व मंत्री भगत के वाहन चालक महेंद्र कुमार के गाड़ा घाट इस स्थित घर में भी आईकर विभा की टीम ने दबिश दी इनका कामकाच देखने वाले करमचारी के घर पर भी आईटी की टीम पहुची टीम ने दस्तावेजों की जाच की आईकर विभाक के चापे मारी के बाद अमरजीद भगत ने मीडिया के सामने बयान दिया पूर्व मंत्री भगत ने कहा परिशान करने के लिए ये कारवाई की जा रही है बलरामपूर में पूर्वमंत्री अमर्जीद भगत के नीजी सहायक राजेश वर्मा के घर पर भी छापा मारा गया तो वहीं अतुल शेटे के राइगर स्थित निवास पर भी आईटी की टीम पहुची अतुल शेटे अमर्जीद भगत के OSD रहे हैं अमर्जीद भगत पर IT के चापे पर महासमुन विधायक योगेश्वर राजू सिंग ने कहा कि भ्रष्टाचारियों पर कार्रवाई जरूरी होगी IT, ED अगर कार्रवाई कर रही है तो कॉंग्रेसियों को दिकत नहीं होनी चाहिए तो वही पूर्विधायक विकास उपाध्याय ने आरोप लगाया कि ED, IT, CBI, BJP के टूल के रूप में काम कर रही है प्रसासन इसमें काम कर रही है ED अगर चापा मार रही तो कांग्रेसियों को इसमें दिकत नहीं होना चाहिए अगर उनके पास है काला धन है तो ED उसको चापा मार रहा है IT उसको मार रहा है, income tax वाले मार रहा है आईटी की टीम दुर्ग भी पहुंची जहां बिल्डर रजे चौहान के यहां च्छानबिन की गई आईटी की इस बड़ी कारवाई पर आरोप प्रत्यारोप का दौर भी जारी है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटीन राइपूर चतीजगर चतीजगर के सुक्मा में मंगलवार को नकसलियों के हमले के बाद अब मुटबेड का ड्रोन वीडियो सामने आ गया है जिसमें काफी बड़ी संक्या में नकसली देखे जा सकते हैं इस बीट सीम ने नकसली हमले में शहीद हुए जवानों को श्रधांजली दी रिपोर्ट आपको दिखाते हैं कि आई टीटी पार्ट की टीम लगातार 36 गड़ में कारवाही कर रही हैं कुछ पूर्व मंत्री हैं कुछ पुलिस के अधिकारी हैं इसके अलावा ब्यापारीक प्रतिष्ठानों पर भी अभी तक जो कारवाही है दबीस है वो जारी है और यहां पर पूरो मंत्री अमर्जीत भगत है खादे मंत्री उनके बंगले पर भी उनके निमास पर भी इनके साथ-साथ उनके जो अधिनस्त जो करमचारी रहें उनके ठीकानों पर भी रायगड में भी कारवाही है और आप देख सकते हैं कि पूरी आयटी की टीम है वो लगातार यहां पर कारवाही है वो कर रही है अगर हम 36 गड़ की बात करें तो 36 गड़ में लगबक 100 से अधिक करमचारी हैं वो यहां पर आये हुए है आयटी डिप कारवाही है जो छापे मारी की कारवाही की जारी है उन लगबक 2 से 3 दिनों तक चल सकती है किमरा पर सक मनीज गीते के साथ युगलतिवारी नुजेटिन रायप और 36 गड़ तो अमरजीत भगत की काई ऐसे ठिकाने हैं उनके करीबियों के जो ठिकाने हैं वहाँ पर जो है चापे मारी जारी है इस पर आप रिपोर्ट देख रहे थे आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे नकसल बात की सुकमा में मंगलवार को नकसलियों के हमले के बाद अब मुटभेड का ड्रोन वीडियो सामने आया है इस वीडियो में क्या दिखाए दे रहा है पूरा मामला क्या है इस रिपोर्ट के जरी आप समझे सुक्मा में बीजापुर जिले के सरहत पर पुलिस और नकसलियों के बीच हुई मुटभेड का ड्रोन वीडियो सामने आया है वीडियो में नकसली कमांडर हिड्मा की कमपनी नंबर वन के नकसली जवानों को घेरने के लिए पोजिशन लेते देखे जा सकते हैं कैमपर और सर्चिंग कर रहे जवानों पर हिड्मा के इशारों पर 300 नकसलियों ने हमला किया था सुरक्षबलो ने भी जवाबी कारवाई की जिसमें 6 नकसली मारे गए थे वीडियो में बड़ी संख्या में नकसली दिखाई दे रहे हैं इस बीच सियम ने नकसली हमले में शहीद हुए जवानों को शद्धांजली दी सियम के साथ ग्रिय मंत्री विजय शर्मा भी मौजूद रहें तेकुल गुडा के पास नकसली मुर्भेड में हमारे तीन जवान सहीद हुए और अंदरा जवान खायल हुए किनों जवान के सहाधत को नमन करते हैं उनको सद्धांजली देने भी आये हैं और जब से डबन लेंजीन की सरकार बनी है 36 गर्दम भारती जनता पाटी की सरकार बनी है नकसलवात के साथ लड़ाई मजबुत हुई है और इसका बोखलाहट नकसलियों में है टेकल गुड़ा में कल ही स्वरक्षा सिवीर, स्वरक्षा कैम्प सुरू हुआ था और अचानक मारी जवान कूपर में अटेक हुआ लिकिन लगातार ये लड़ाई लड़ते रहेंगे नकसली हमले के बार टेकल गुड़ा गाओ एक बार फिर से सुर्ख्यों में आया है यहाँ 2021 में बाही जवान शहीद हुए थे नकसलियों के इस गड़ में जवान कैम्प लगानी की कोशिश कर रहे है इस पर विजय शर्मा ने कहा कि टेकल गुड़ा एक ऐसी जगह है जहाँ जाना मुश्किल होता है यह जवानों के लिए बहुत बड़ी जीत है यहाँ जाना मुश्किल होता है वहाँ कैम्प लगाया जाता है कल सुकमा के जवान शहीद हुए हैं उनके चर्णों को छू कर नमन करता हूँ और सरकार हर समय उनके परिवार के साथ होगी राजी की सरकार और केंदर की सरकार जो कुछ प्रावधान है लंब बहुत अच्छे प्रावधान है वो सारे प्रावधान पूरे किया जाएंगे परन्तु कल की घटना का विसाई ये है कि एक बड़ी जीत जवानों ने दर्ज की है उस स्थान पर जहां कुछ भी जाना संभो नहीं था वहाँ पर अब विकास का कैम्प लग रहा चर्चा के लिए हर छण हर पल तयार है किसी भी माध्यम से तयार है हमारे नौजवान अगर राह भटके हैं तो मुख्यधाना में लाने के लिए कभी भी बात की जा सकती है लेकिन समाज को बहुत दर्द हो चुका है और न सहा जाए ऐसा समाज का कहना है आपको बता दें कि कल सुकमा के टेकल गुडा में सुरक्षा बलो और नकसलियों के बीच मुटभेड हुई थी जिसमें तीन जवान शहीद हुए थे शहीद हुए जवान आसाम, तमिलनाडो और मद्ध प्रदेश के रहने वाले है विरो रुपोर्ट न्यूज एटीन राइपोर्ट च्छतिसगर जैसे जैसे लोकसभा चुनाओ के सुक्भुगाहट तेज होती जा रही है शतिसगर बीजेपी में टिकेट के दावेदारों की फेहरिस्त भी लंबी होती जा रही है पार्टी के नए चेहरों को तरजीह देने की खबर ने कई दावेदारों की उमीदों को पंक लगा दिये दूसरी तरफ प्रत्याश्यों को लेकर मत्था पच्ची कर रही पार्टी के लिए एक कड़ी चुनाओती भी है शतिसगर में लोकसभा चुनाओ की सरगर्मी तेज है खास कर सत्ताधारी पार्टी बीजेपी में उम्मिद्वारों को लेकर मन्थन चल रहा है पार्टी सुत्र बता रहे हैं कि जादतर सांसदों के टिकट काटे जा सकते हैं और नए चेहरों को मौका दिया जा सकता है नए चेहरों को मौका देने की खबर ने पार्टी में टिकट के दावेदारों में उर्जा का नया संचार भर दिया है 36 गड में लोकसभा की 11 सीटे हैं, चुनाव में करीब 100 दिन का समय अभी बाकी है लेकिन अभी से 40 दावेदारों के नाम सामने आ रहे हैं जिसमें से कई दावेदार तो अपना बायोडाटा लेकर बड़े नेताओं के दर्वाजे पर दस तक भी देने लगे हैं दो हजार चुबिस लोकसभा चुनाव में संगटा नम को जो भी जिम्मेदारी देती हैं हम उसे पूरी निष्टाजे करते हैं और हमें पूरी उम्मीद है कि दो हजार चुबिस के लोकसभा चुनाव में मानी मोदी जी के नेत्रित में भाश्पा की 400 सीटे आएंगी और हमारे देश के ससी प्रधान मंतरी फिर से मोदी जी ही बनेंगे और इस बार मुझे पूरी उम्मीद है कि 36 गण में जो 33% आरक्षन दे के नारी बंदन किया गया है तो मुझे पूरी उम्मीद है कि 36 गण में तो कम से कम 33% आरक्षन हम सब महिलाओं को मिलेंगा पर 36 गण में भारती जंता पार्टी ने अपनी तयारियां प्राराम भगर दी है और उसके अभी हमारे कल चेतरी संगठन महामंतरी आदरणी स्री अजय जामबाल जी, हमारे प्रदेश के संगठन के महामंतरी मानी पवन साय जी ने बिलासपुर लोकसभा की बैठक भी ली और लगातार इस प्रकार की बैठकों का कम पूरे प्रदेश में जारी है यह केंदरी चुनाव समित्ती का विशे है इस विशे पर वही हमारा केंदरी सिर्स नेती तो ही इस विशे को अच्छे से बता सकेगा वहीं इस बार महिला उमिदारों को टिकट देने की खबर ने महिला दावेदारों की उमिदों को भी पंक लगा दी है गौर तलब है कि पार्टी के कई नेताओं और मंत्रियों ने कहा कि बीजीपी लोकसभा चुनाओं में 33% महिलाओं को आरक्षन देने की नियम का पालन कर बीजीपी में टिकट के लिए पूरो सांसद विधायक मेयर से लेकर बूथ स्तर्तक के कारकरता अपनी दाविदारी जताने की लगे हैं हाला कि टिकट पर फैसला केंद्री नेत्रुत को करना है लेकिन अस्थानी नेताओं के सुझाओ इसमें एहम भूमिका अदा करेंगे यही वज़ा है कि जाद तर दाविदार अपनी अपनी पहुच के मुताबिक प्रदेश के आला नेताओं के दर्वाजे खट-कटाने लगे हैं उमेश मौरेज, न्यूज 18, बलास्पूर बनाई गई है, उधर कॉंग्रेस संचार विभाग प्रमुक सुशील आनंद शुकला ने प्रवेश समिती परतंज कसा है और कहा है कि पहली बात तो ये है कि कॉंग्रेस का कोई बढ़ानेता बीजेपी में नहीं जाना चाहता वो जान बूच कर ऐसी अफवाहे फैला रही हैं देखिए ये राजनीती है और राजनीती में अपने कुंबे को बढ़ाने का काम हर पार्टी करती है और हम ऐसे लोग को लेंगे जो भारती जनता पार्टी के नीती और सिध्धानतों से सहमत है पूरी की पूरी कांगरेश भी यदि हमारी नीती और सिध्धानतों से सहमत है और भाजपा में आना चाहती है तो हमको कोई आपत्ती नहीं आर नोес सारे इसमिर पार्टियों के नेता संपर्क में है लोग चांगरेश की नेता परवैस करने नहीं जारा है दूसरी बात भाय जनता पार्टि ने खुद इस बात की घुषना की है कि ऐसे लोग जिन्हों ने बिधान सब्सक्राइओ का च़रणाव लगा था कुछ मत हाकिन किये हैं उनसे हाथ पर रोर के उनको भाय जनता पार्टि में शामिल किया जाएगा भारती जनता पर्टी ने इस गिशा में कार्वाई भी किया है 36 गार भीजेपी लोग सभाच चनांख के लिए जल्धी प्रत्याशियों की अपनी पहली लिस्ट जारी कर सकती है बताया जा रहा है कि बीजेपी 5 से 6 सीटों पर फरवरी में प्रत्याशों की घोशना कर सकती है इसको लेकर केंद्रे नेत्रित्व ने बीजेपी संगठन से रिपोर्ट मांगा है माना ये जा रहा है कि पार्टी लोकसभा टिकेट की घोशना विधानसभा के फॉर्मिले पर भी विचार कर रही है विधानसभा चनाओ के बीच में बीज़ेपी ने जिस तरह से पहले चरण में 21 प्रत्याशियों की सूची पहले ही जारी कर दी थी इसका सीधा फाइदा पार्टी को मिला था अधिकांग्ष प्रत्याशियों ने जीत हासिल की थी ऐसे में लोकसभा में भी आधी सीटों पर पहले सूची जारी करनी की तयारी चल रही है जिससे प्रत्याशियों को प्रचार के लिए भी अधिक समय मिल सके बीजेपी का मिशन इलेवन 36 गड़ की 11 लोकसभा सीटों को लेकर रणनीती तयार की गई है कलस्टर बन गया है लोकसभा के प्रभारी सहप्रभारियों के नुक्ति हो गई है और उसके लिए बैठके प्रारंब हो गई है तो निश्ची दुर्प से भारती जनता पार्टी छत्रिगड के 11 के 11 लोकसभा सीट जितने के तयारी में पूरी ताकर से जुटी है देखे हमेशा भारती जनता पार्टी नए लोगों को हमेशा से मौका देती रही है पर पार्टी जिजने योग गया और सक्षम प्रत्यासियों को चुनाओ के मैजान में उतारेगी और अब बात करेंगे रायपूर से आ रही बड़ी खबर की प्रदीश में रेकॉर्ड तोड़ धान खरीदी हुई है 142.23 लाख मिट्रिक टन धान की खरीदी हुई है किसानों को 29,318 करूर का भुकतान किया गया 93.44 लाख मिट्रिक टन धान का उठाव हुआ है 4 फरवरी तक धान खरीदी की जाएगी शनिवार और रविवार को भी धान खरीदी होगी इससे पहले 30 जनवरी अंतिम तारिक थी लेकिन सरकार ने किसानों के लिए इस तारिक को आगे बढ़ा दी है और अब अंतिम तारिक 4 फेबरी की है त्रदेश में रेकोर्ड धान खरीदी हुई है किसानों के चाहरे खिल रहे है तारिक आगे बढ़ा दी गई है अंतिम तारिक 4 फेबरी की करदी गई है जिसके बाद किसानों में खोशी है कि जो लोग अपना धान नहीं बेच पाये थे अब वो आराम से बेच सकेंगे लेकिन बावजूद इसके रेकॉर्ड तोड धान खरीदी इस बार हुई है और शाल याइबिक नज़ अब टोप 20 खबरो पर